यूपी के चर्चित गोमती रिवर फ्रंट घोटाले में सीबीआई ने बड़ी कार्रवाई की है। सीबीआई की एंटी करप्शन विंग घोटाले को लेकर कई ठिकानों पर छापेमारी कर रही है। सीबीआई की टीम ने यूपी के अलावा राजस्थान और पश्चिम बंगाल में चालीस जगहों पर छापेमारी की। यूपी में राजधानी lucknow, Noida, Ghaziabad, Bulandshahr और Rae Bareli में छापेमारी की गई है। बता दें कि एक सौ नब्बे लोगों के ऊपर केस दर्ज किया गया है। गौरतलब है कि रिवर फ्रंट घोटाला सपा सरकार के कार्यालय में हुआ था। lucknow में गोमती रिवर फ्रंट लाइन के लिए सपा सरकार ने एक हजार पंद्रह सौ तेरह करोड़ मंजूर किए थे। चौदह सौ सैंतीस करोड़ रुपए जारी होने के बाद भी मात्र साठ फीसदी काम ही हुआ। रिवर फ्रंट का काम करने वाली संस्थाओं ने पचानवे फीसदी बजट खर्च करके भी पूरा काम नहीं किया। गोमती रिवर फ्रंट के निर्माण कार्य से जुड़े इंजीनियरों पर कई गंभीर आरोप हैं। इंजीनियरों पर दागी कंपनियों को काम देने, विदेशों में महंगा सामान खरीदने, चैनलाइजेशन के कार्य में घोटाला करने, नेताओं और अधिकारियों के विदेश दौरे में फिजूल खर्ची करने सहित वित्तीय लेन देन में घोटाला करने और नक्शे के अनुसार कार्य न करने का आरोप है।